प्राइब द्यात्यों आज असी वेलकम लाइफ स्वागत जिन्दगी जो तड़ी बार्मी क्लास दी बुक है उदा सी पहला लेसन करांगे जिदे विच तानों मैं टॉलरेंस दे काइडनेस ए दो शबद ने ए लेसन दे दो सब टॉपिक ने एदे उपते आज असी चर्चा क करांगे इना दू शब्दा ने ताटी जिन्दगelectश तर्क भी की भीष्थ सताँ एदे यूठ आघना शब्दा नों तुसी अपनी जिद्दगी बीचे ताल के में अपनी जिद्दी नूम एक बद्या तरीके लाज जी सकते हो टेपने कलास दा बदियां घॉन अपने कार अपने समाज दा बदिया मगोल तुसी सिर्जन दे विच एक मदद कर सकते हो ते पहला शब्द है टॉलरेंस जिदा मतलब है शहन शिर्टा दूसरा शब्द जो सी करांगे उदा मतलब है काइडनेस जिदे विच असी डया पावना द्यालुता पावना दे बारे तानों समझा मांगे ते चलो होन सी अपने पाठ उस तक जो है बुक दे उत्ते फोकस कर दे हां अपने बुक नो नाल तुसी खोल के बैठना है ते नाल नाल तानों मैं समझावागा जो की उखे शब्द ने इंगलिश ने ओवी तानों ट्रांसलेट करके दसांगा तांके तानों बदिय किने टिकने गां समझाऋ सके टे वीडियो अपने साथिया दिनार से पाठिया दिनार वैठ़के जरूर देखो ते आपस बिच इना शब्दा नू जुरूर डिसकस कर ना है कि ऐषब्द किस तरह ताहा ता ढडी जिन्दगी नूँ सेही त्रीक के दनार जीड़ जीड़ ध वेचे दसीया ने जा एतो इलावा जो कितनीया ने ओना नूं तुसी जरूर मेरे ना शेयर जरूर करना वाट सहब थे असी ओ जरूर कलास दे वेचे डिसकस करागे चलो होना सी अपना लेसन शुरू करने सस्रीकल प्यारे बद्यारतियों आज जैसी बेलकम लाइफ सवागत जिन्दगी एदे वेचे जो लेसन नंबर वन है उनूं कम्प्लीड करांगे सो जिमेकी मैं तानों दस्या है कि एदे वेच जैसे याज दो शब्दादे उत्ते विचार करांगे जिना दे वेच मैं दस्या सीकता है टॉलरेंस सेकेंड है काइंडनेस सब तो पहले सी टॉलरेंस यहनों शेहन शीलता केंदे ने ओदे उत्ते चर्चा करांगे इस चैप्टर दे वेच की दस्या है ते काइंडली विडियो प्यारे बच्चों एंडे तक जरूर देख्यो तांकि तानों यह जो विशा है यह जो टॉपिक है लेसन है चंगी तरह समझ आ सके ते विडियो जादा तो जादा अपने साथिया नों से पाठिया नों भी शेयर कर देना तांकि वो इस चीज ता फैदा लेसकर ना तो टॉलरेंस दी गाल किती है ते इस ही तो लिव हो पिशून सैन हुंबलनेस एक स्पिरिट हुं दी ज्ट विजा है ज़यन से पेशंस आसी शांती दिनाड तर हमल लुझ मार्म दिनाड दिनाड दिनाड, नर्म दिनाड को सद्धे वेच्छ पाबना हुनी चाहिएए भंदर्दी पाबना तर हादी से शांती ना रह सकते हैं साध्डे बेच्छ एकदम जोश्च निया एकदम घुसच निया चु तो तो टॉरर् Means आध़ अएटीया सो टिम्स तो का मदू है विब लेड़ य। पब regards ुब्रोख अखेंश आफ्टी आश्र।। तो उपना अपनें आभ इसके माद्गीन हुए ब chemane rivalry and jealousy so एक जीन दी कला है जो आसी कहा सकते है जो टौर ने शेहन शेलता है कि जीन दी कला है एदेवें चसी jealousy तो उपर उठना है एक दूसरे दिनाल जो सा नूँ जलन हों दी एक दूसरे दिनाल जो आसी कहा सकते ह। बैर विरोद है जो पावना है, दवेश पावना है, उतो अपर अठके जीना है, in other word, it means to accept merits of other with patience, wisdom and aesthetic sense, एदेवेच असी दूसरेयां दियां, जो खूबियां ने, जो merits ले, उनों असी असेप्ट करना है, उदी जो अकल है, wisdom है, aesthetic sense है, उनों असी देखना है, we have our own way in which we want to live, eat, sit and speak, रहना, खाना, बोलना, पसंद कर देयां, if other person does all this in the same way or differently, the ways adopted to accept him is tolerance, दूसरा ब्यक्ति एना चिजानों केदा करता है, केदा खाना, पिंदा, बोलना है, रहना है, जा साधे तरी किनाल चलता है, जो तो उल्ट चलता है, उन्हों असी tolerance दा नाम दिनने है, उन्हों असी सभी कार जदो करते है, A tolerant person lives with patience and becomes more successful in life, जो tolerant बिद्यारती हुंदा है, जिन्दगी देविच, उपनी जिन्दगी है, उशान्ती देनाल गजारदा है, ते जादा काम जाब हुंदा है अपनी जिन्दगी जारदा है, tolerance does not mean to consider oneself weak and their oppression silently, but to express oneself peacefully with logic, Tolerance देन चिलता मतलब धी नहीं है कि आपने आपनों कमजोर संभजना है and aware of oppression science, उपनाँ दबदबा, विसी दबदबा थे नही पाना, पर कोई दबाल अवे उचाहिए, जहि अफना लगचीज है, तो आब टॉर्रेंस इस टेस्टेड इन अड़र्स कोडिशन, बुरी तो बुरी हालात जो जिन्दगी चांदी यते हैं उदो साड़ी जो टॉर्रेंस शेहन चेक किता जाना है। तो लाइक ऑ टॉर्रेंस लेचा सब्सक्राइबस चेहन चेहाँ था जाटा जागाए। कबरा आ जा मांगे आ गुसा जादा जाएगा तो अटेन इस वर्चू कमपनी ओफ टॉलरेंट प्यूपल पॉसिटिव थिंकिंग और इनेट मेडिटेशन वेरी मुच रिक्वाइड तो एदेवेच आ टॉलरेंट जो लोक ने जो शेहन शीलताना परे जोना दी सनुसंगत करनी चाहिए है पोजिटिव जिखना चाहिए है तो एदेवेच प्यारे विद्यार थी हूँ इसन सबुख देख खासीत है एदेवेच छुष अक्टीविटीज दसियांने कुष क्रियामा दसियानने जिननों करके दुसि यह चिजनों सिख सकते हुं जिमे एक्टिविटी है पहले first activity है supposed two students sit on each bench in the class you sit with student who is your first friend today a new student who is from some other state or speak different language has joined your class and teacher has told that this student will sit with you from today तुसी कमेंच चेते बैठ दे अपनी कलास दे विच ताड़ा जो नाल वैठन वाला साथ थी ताड़ा कलासमेंट है ताड़ा पका दोस्त है एक देन एदा हुदा है कि ताड़ी क्लास दे बिच कोई विद्यार थी आज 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 तो एदे बेचे तुसी कुछ चिजान टिक करनिया जान क्रॉस करनिया लिख्या है स्टुडेंट जिस तरह एब पुट टिक और क्रॉस जवता डिदमाग चिजान दिया I shall not sit on my bench किता डिदमाग चे गाल आएगी किती मैं इस bench ते नहीं बैठांगा I should note इस bench ते नहीं बैठांगा I felt good with this student has come from other state I will gain some knowledge about his state दूसरी गाले भी आ सकती है कि मैं एजो बदियार थी किसे हो state तो आया मैं एदे नहीं बैठना पसांद करांगा ते एदे तो एदे जो state है ओदे बारे मैंनो कुछ जानना नो मिलेगा इभी गाल हो सकती है जा तीजे गाले है I don't like it मैंनो पसांद नी करदा In the next period I will ask him to sit in some other way अगले पिरेड च मैं बोलागा कि तूसे होर जगाते बैजा So in some other thought you might come into your mind of student they can write them also इदे इलाबा कोई ता डिदमाच होर भी उस बडियार्थी बारे बिचार है तुसी ओभी नो लिख के इते दस सकते हो तो एक उच गल्ला सी जो आंदे आने इतो लाबा ता डिदमाच कुछ होर भी गालारी तुसी लिख सकते हो After doing this activity under the guidance of your teacher student will try to understand their tolerance power So एदे नाड एग अल्ला नो इना बचारा नो पने अपने अपने अदे आपक नो दसने भी मेरे नमाच चीज जान दियाने ते अदे आपक ता नो दसने कि ता डिदी जो शेहन शीलता दी शक्ती किननी जादा है The student who treat the student from other state and language lovingly and endures his behavior will be more tolerant than other जेड़ा बद्यार थी उस बद्यार थी नो जो की बाहर ली state तो आया है उदी पाशा नो पसांद करेगा उदे चीज टॉरेंस पावर जादा होएगी Second activity दे वेचे का स्टोरी दसी होई है केड़ी स्टोरी है तुसी देख सकते हो There was a student called Manjeet who was very short in height since his childhood students had been teasing him and calling him Chotu He felt much agonist one day he watched a movie in the TV it was about a boy like him in the movie when anyone teased him calling him Chotu he just smiled and said one day I will become great through my good deeds The movie had great effect on the Manjeet since that day the Manjeet resolved that he should not get irritated on being teased by other this thought made him good natured and in order to achieve his aim he started reading library book in addition to his course book he began to top the class his teacher and parent felt proud of him and no other students started calling him by his real name they did not why didn't his hard work he cracked the PCS exam by virtue of tolerance that he had learned in his childhood proved useful in resolving the problem of others as well as in office he listed to the subordinate patently and made wise decision he became a popular officer this is a remarkable quality of the tolerance that my love was the first time the story was written by the U.S. which is important in the US that this story is about the Japanese which is the one that I am saying that he is a major part of the country and he was a little bit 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 है ते उदियां चीवेंट्स देखके ओ तो पोजिटिविटी लेंदा है तो भी कहन दा है कि मैं भी अपनी जिंदिकी देवेच कुछ ऐसे काम करांगा जन न मैं अग्गे बदांगा फिर हो मेनत कर दा है कलास देवेच अबर लाणा वैक्घ2 भी तालता है तेक चंगा टॊर्णेंट पर्षन बंढ बनदा है एक एक अड Haitis अंनो भी सखान दी है जिन्दगी ते में वैच जे रब्न ने कोई कमी पेषियाे दिती है त ये अलुकंहीं ही अपनी पावर बनाना चाहिए है अलुकंहीं देनाठ सानू Tenemos पाताश नहीं पावनाना बनी रहेगी, पर होति नहीं कीन पावनादे शिकार नमाँगे, इते नड़सादा खुदά ही नकसान है, नाकि किसे हो तरह गनलते जिन्दगी धेपस better. भी तरीके ना चल दे हां ते असी मेनत करके उना लोका नो भी करके दिखा सकते हां जो सा नू अपने तो काठ समझ देने जो सा नू अंडरेस्टिमेट कर देने तो प्यारे विद्यार्थियों उमीद करना है टॉलरेंस यो शब्द है ताड़े समझ आ गया होएगा कहनों बहुत कुछ है एदे बारे बहुत कुछ गल्ला कर सकते हैं पर पाठ दे अकोर्डिंग भी असी चलना है एदे बिच्चो तानों प्रिशन भी आने ने तो ए प्रिशन तुसी नोट कर लो जो स्टोरी है एदे बिच्च लिखे ने बाइद मंजीत नोट गेट एंगरी ओन विंग काल्चो टू बाइज फैलो स्टूडेंट उनों गुसा क्यों नहीं अंदा सी डू जो फील एट वन कैने लिव मोर पीसफुली इन दा सुसाइटी वाई विंग टॉलरेंट की तुसी कह सकते हो की कोई बंदा टॉलरेंट होन दना सुसाइटी चेंगे तरीके ना रह सकता है बाकी कुछ सिचुएशन देती हैं ने इनू टिक कर लें ताड़ा हों बरक हैं उसी अराम ना कर सकते हो मिन्हों उमीद है जे ताड़ा नों एदे विच कोई प्रॉगलम आंदी है तुसी मिन्हों जरू दसना है ते ए तुसी अपनी कापी ते नोट कर लेना है दूशरा जो शब्द है बदियार्थ ही हो है काइंडनेस काइंडनेस शब्द दा अरत है त्यालत देया पाबना काइंडनेस जो है इंफैक्ट इसा हिूमन इंस्टिंक्ट और फिलिंग in विच दे-र-iamटनेस विच देरी जरून minutes ते फोर गिव माफ करदा है लोग का नूँ ते उदा जो सोचन शक्ति या ब्रॉड ब्रॉड सेंच हो दी सोचन शक्ति जादा है वो तंग दिल नहीं है तो एदे विच बद्यार थी जदे विच पावना हुंदी है काइडनेस दी ओ सिखदा है कि जिन्दगी नूँ मैं किता परस्पेरियस बनाना है किता जिन्दगी नूँ समरिद करना है एंड साइको फीजिकली साइकोलोजिकली मानसिक तोरते फीजिकली शोशल समाजिक ते कल्चरी सब्याचार्क दे objective of this lesson is to inspire the student to rise above narrow madness and live with kindness and make the society better along with their own lives इस चैप्टर दा मतलब एही है कि एदे नाड़ा सी अपने बद्यार्थियानों दसना है जो किसतना जो पावना है kindness दी अपने चे जदो इनकुलेट कर लें देने ते ओदे नाड उनानों किस तरह अपनी जिन्दगी सुवार देने ते अपना समाज भी सुदार देने एदे विच दस्या हुया है एक्टिविटीज चिल्डरन शाबरिंग हैपिनेज एक रोल पले अक्टिविटी है कॉरस इन दा मॉर्निंग अमरित एंद बिंदर वाइल गॉइंग तो स्कूल लाट सी ओन दा वे वाट दिड दे दिड दो ब्यार्थी ने दो साथी ने अमरि अमरित डू गुड है वगुड एगुड डीड आलवेज गुड अरॉंड अमरित कहनदा है चंगे कर्म करो चंगे बढो चंगा ही होएगा चंगा कर्म तानू चंगियां चीजा देंदा है बिंदर स्टॉप स्टॉप फ्रेंड सिंस वेन यूव तार्ट दूइंग सच अमरित कहनदा है वी सब्सक्राइब करने चाहिए ने किसे नू दिखावे तो बिना अन्य कंडिशनली किसे कंडिशन च कामनी करना चाहिए था चंगे काम करने चाहिए ने मेरी दादी माने मेन्नों एक स्टॉरी दसी बिंदर ओके देन स्टार्ट यूर मिशन भाइग दू किस तरह बिंदर यू नो माई पेरेंस के नाइधर गेट मीए बाइसेकल और एसकोर्ट मी तो स्कूल बिंदर कहनदा है तेनू पता है कि मेरे माबाप कोड़ो साइकल नहीं है ते मेरे स्कूल ना ले जा सक देना शाड़ सक देने अमरित ओके डियर डू कम विद मी डेली कम एंड सित बिहाइंड मी कहनदा मेरे ना लाया कर ते मेरे साइकल ते बैठ जाया कर बिंदर सिटिंग ओन दा कैरियर ठैंक यू अमरित गंदा अमरित तानवाद हुदे साइकल दे कैरियर तो काठी ते बैजंदा है अमरित ओके डियर यू नीड नो ठैंक मी रैधर इट्स म दियार थी शेमी क्लास था जिदा ना सोरव है उना दे लाग्यों जानदा है ति वो डिग पेंदा है सोरव ब्रो लिफ्ट मी अप लिफ्ट मी अप लिज कंदा मिनू ठाओ प्लीज रूंदा है उने साट लगी है बिंदर केंदा है ये वाई डू यू कीप राइडिंग इन एर डूंट वरी आई जस्ट लिफ्टिंग यू अप दिंदर केंदा है इननी जल्दी क्यों नठ रहे हैं हवाज क्यों अट रहे हैं मैं कोई ने तेनू चक नहां सोरव वी क्विक ब्रोदर माई यूनिफोर्म हैस कोट स्पोईल केंदा जल्दी कार साथी मेरी जो बर्दी ख्राब होगी है अमरित डस्टिंग सोरव यूनिफोर्म एंड टेकिंग हिम बाई इस आरम आस्क हिम इने वरी टॉन आर यू के एनी इंज्री अमरित अनू ठांदा अधी बर्दी साफ करदा अनू अधी बाम फड़के चलदा है उन कहनदा साथी को इतनू तकलीफ तानी ह कि दुख परगड करदा है सोरव नौ ब्रो इट सोकी नहीं साथी सब ठीक है अमरित आराइट वट डू राइड यूर वाई सैकल स्लोली तो अमरित के अन्दा ठीक है फिर साटने नी लगी पर अपनी जो साइकल है अनू सही तरीक के नड़ होली होली चलाया कर उदे बाद सेकंड सेंसीन अन्दा है कोरस डूइंग तो नौबल डीड अमरित आंड विंदर रीच स्कूल क्रैक यूर ब्रें तो अंडर्स्टैंड वट दे सैड तो दा टीचर इन दा क्लास इन दा स्कूल फिर की हुंदा है उनना ने दो रस्ते जे चंगे काम कीते एक ता सोरव नो अठाया एक नो अपने साथी नो उनने साइकल दे विठा के लेके आया होन की हुंदा है बिफोर मॉर्निंग सेंबली ओन सींग हिदा टीचर अमरित हम सम्थिंग विद डू रिस्पेक्ट वांस अगेर फिर टीचर नो देखे कोश रिस्पेक्ट ना कहनदा है अमरित डू टीचर लिखे का लुट देखे सब्सक्त वो घ्यका रूडब बूंद सेंगे पार लगईल्चर लग होए मैडम प्लीस गिम मी माई ग्रेंड मदर सेद दैड यू गेट ब्लेसिंग ओन दूइं सम्थिंग फार दर क्यांदा नहीं मैडम इन्हों काम करन दो क्योंकि माता जी न क्या है कि तुसी कुछ चंगा काम कर देता नो दूसरे निया दौामा लग दिया हन मैडम वाँ वेरी गुड बहुत अच्छे टेक दीज फाइल एंड गिव देम तू प्रिंसिपल ए फाइल लाजो ते प्रिंसिपल नो दे दो प्रिंसिपल इज स्टैंडिंग ओड साइड द ओफिस बोथ वाए अडवांस दौाड हिम तो फाइल लेकि दोने उद्धर जान देने बोथ वाइ गुड मॉर् greenhouse sir चैंदे ने गुड मॉर्erten sir प्रिंसिपल खेंड गुड मॉर्निंग वाइ én अमरीच इज आबर पञजाबी टीचर वज सैंड थीस वाइल साथी पंजाबी नी मैढम नहै फाइलां पे जी आने, प्रिंसिपल गांदा कीप इन ओफिस दे बिच रख लो, बिंदर अक्चली ओपन दा दोर फिर प्रिंसिपल दे खोलन दो पहले बिंदरो द्राजा खोल दा है कि रिस्पेक्ट दे त्रिक्के दे नाल, बिंदर प्लीज मुव इन सर, सर तुसी अंदर आओ, प्लीज प्रिंसिपल ठेंके लौट माई सान, बेटे बोथ दातन बाद, बोथ ठेंके लौट सर, बोथ जवाइन दा स्टुडन सिटिंग इन फ्रंट दें, त्रिक्के दे नालो, रिस्पेक्टफ़ली ठीट कर देने, तीसरा सीन की है दे विच, क्लास इंचार्ज इस क्लेक्टिंग फीस फ्रॉम दा स्टुडन, और क्लास इंचार्ज बद्यार्थियां तो फीस ले रहा ह है, क्लास, तो गर्ल्स, हर्मन और कॉमल, स्टुडिंग होल हार्टली, लट सी इन दा स्कूल, वाट टाइप ओफ नोबल वर्क दे दू, उनने की ता, इंचार्ज, ओके स्टुडन, फर्स फाल, दिपोस्ट इर फीस, जार केंदा, अपनी फीस जमा कराओ, हर्मन, जैस सर, एक माई फीस, फर्स्ट, हर्मन केंदी, मेरी फीस लो, इंचार्ज, ओन सिंग, 500 पीस नोट, वेरी गुड़, जैस सर, तानवाद, इंचार्ज, गेट अप कॉमल, विरिंग योर फीस, अपनी फीस लेकिया, कॉमल केंदी, जैस सर, टेक माई फीस, इंचार्ज, जैस डीब, वाई आर, यू गेटिंग, अपनी फीस, क्यों फीस नहीं दे रहे, दीब, दीब नो केंदा, सर, आई कुड़ नोट ब्रिंग माई फीस, केंदा, मैं फीस नहीं लेका आया, दीब, केंदा, इंचार्ज, डिड़ यू फोर्गेट, और कुड़ नोट ब्रिंग, कितन पोल जा नहीं लेकिया है, दीब, नो सर, दिस इस नोट दा केस, पापा कुड़ नोट गेट माई वर्क, एंड मॉमी जल, केंदा, मेरे मा बिमार है ते, पापा कम ते, नहीं गे, इंचार्ज हो के, इट डाज नोट मैटर, आई विल डिपोजिट इट मैसल, यू जस्ट स्टड होल हाट ली, इंचार्ज केंदा, कोईन, तु अपनी पढ़ाई कार, मैं तेरी फीस अपने आप देदांगा, हर्मन, नो सर, आई विल डिपोजिट इट नहीं सर, मैं दी फीस देया मैंगी, पापा ओफन से, डैट, वी शुड काइंड, एंड हैंड अड अड नीडी फेलो मैं दी फीस बाच दे मांगा, कोमल, इंटर बेनिंग, स्टेंड अप, जैसर, रामपरशाल लिप्स, बिद हीस, मेरे बिदार्थियो, बहादर बिदार्थियो, ताड उमर लंभी होवे, यू आर वेरी कार्ण, तुसी बहुत देया, तुसी बहुत देया, तुसी बहुत द लू हो, यूर फेलो मेट्स अर वेल्प्स अर फेल्प और प्लीज, दिस इस आलसो अचीब, वनदी हल्प होई है, ते वो खुश भी होई है, वह अरामपरशाल नोट्स, इस हेड़ रिस्पेक्ट, और फील है, अपना से रिह लानदा है, ते रिस्पेक्ट फील करता है, व seeing all this the students of the class experience different type of pleasure teacher address them after looking at their pleasant faces in charge very good students you must have realized that kind of ecstasy kindness gives in fact this is the real joy of life take out your book let's read the next lesson on beautiful life canada by the artyo deyaloo hona jindgiich bhoot ik changi aata hai na taadi jindgiich khushiyaan diyanne taonhoi jindgi da majaan da hai johlo hona apnei padaai kar deyaan toh payare by the artyo ee do parts and do lessons and aaj jasi ki tenei umeed karna hai taonhoi samjai honge ee de wich questions ne ee tusi karloge mannou taadee te puri aas hai te kis tarha media laga kainili jirur share karna te jay taadee koi edhe regarding vichar ne kusha taadee dhimaach hor chijjaan ne diyalo diyaluta paabna de daya paabna kindness naal shahen shilta tolerance de naal te please jirur panei sathiyan undasso te jirur mannou whatsapp te meis se jirur karna taa dhimaach koji dhani shtori hai kushi changa kama kita hai kishe apnei sathiy di apnei gwanndi di help kiti hai te aasi yonhoi jirur class de wich share karanghe tanabad sathiyo mildeha next chapter de wich tanabad te umeed karna hai te ushi tolerance te kindness noo jirur apnei jindgiich apnaoge thank you for watching this video